ssc cgl प्री और मेंस के लिए targeted question can you solve के question में हम लोग आज का question देखते हैं। यदि रूट अंडर पाँच हज़ार तीन सौ उनतीस तिहत्तर के बराबर है तो रूट अंडर पाँच हज़ार तीन सौ उनतीस प्लस रूट अंडर तिरपन पॉइंट दो नौ प्लस रूट अंडर ज़ीरो पॉइंट पाँच तीन दो नौ plus root under zero point zero zero पाँच तीन दो नौ प्लस ये यहाँ पे सिर्फ क्या कर रहे हैं कि ये डेसिमल का पोजीशन हम लोग आगे करते जा रहे हैं तो इसका मान पूछा गया है। इस question को Solve करने के लिए आपको सिर्फ एक पैटर्न को ध्यान में रखना होगा कि जैसे यहाँ पे डेसिमल लगाए तो इससे बाहर क्या आएगा, क्योंकि आपको मालूम है कि रूट अंडर अगर इस डेसिमल को हटाएंगे तो एक बट्टा एक सौ के फॉर्म में आएगा और चूंकि ये रूट के अंडर में है तो इसको बाहर करेंगे तो एक बट्टा दस आ जाएगा। यानी कि जो वैल्यू इसका ये दे रखा है उसमें यहाँ पे जैसे दो बार में दो डिजिट के बाद डेसिमल लगा है तो दस से डिवाइड करना है, ये चार डिजिट के बाद यहाँ पे डेसिमल लगा है तो इसको एक सौ से डिवाइड करना है। यहाँ पे जैसे छः डिजिट के बाद डेसिमल लगा है तो यहाँ पे एक हज़ार से डिवाइड करना पड़ेगा और ये यहाँ पे आठ डिजिट के बाद डेसिमल लगा हुआ है तो यहाँ पे हमें एक हज़ार से वैल्यू को डिवाइड करना पड़ेगा, सॉरी दस हज़ार से वैल्यू को डिवाइड करना पड़ेगा। और किस वैल्यू को, मतलब कि ये जो पाँच हज़ार तीन सौ उनतीस का जो वैल्यू है तो इसको आप एग्जाम में या तो जो लीनियर मेथड में लिख के करते हैं उसको कीजिए, या आप सिंपली इस टाइप से लिखिए जो कि आपको काफ़ी इजी रहेगा। जैसे कि हमें ये वैल्यू तो यहाँ पे दे ही रखा है कि तिहत्तर है तो तिहत्तर लिखेंगे। अब हमें मालूम है कि यहाँ पे जैसे दो डिजिट आया है, डेसिमल जो है ये दो डिजिट के बाद आया है, तो ये जब हम लोग रूट अंडर से बाहर निकालेंगे तो ये यहाँ पे दस से इस वैल्यू को डिवाइड करेंगे, यानी कि डेसिमल यहाँ पे आ जाएगा। तो सिंपल यहाँ पर आप डेसिमल लगाइए और फिर सात पॉइंट तीन। अब हमें मालूम है कि दस, एक सौ, एक हज़ार, दस हज़ार में सिर्फ एक एक जीरो बढ़ते जाएगा, तो हम लोग बस सिर्फ डेसिमल को एक एक पोजीशन आगे करते चल जाएंगे। तो कब तक आगे करेंगे, जब तक कि चार बार हम लोग उसको डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे कि ये सारा पोजीशन किसका है, डेसिमल का है, ये पोजीशन डेसिमल का, ये पोजीशन डेसिमल का। अब इसको ऐड करना काफ़ी इजी है। तीन करेंगे, सात तीन दस, सात तीन दस ग्यारह एक, सात तीन दस ग्यारह एक और तिहत्तर सात अस्सी एक इक्यासी, तो ये हो जाएगा आपका आंसर। बस आपको इस पैटर्न को ध्यान रखना था कि हमें किस तरीके से इसको लिखना है। तो I hope ये question को भी आप समझ गए होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में can you solve question के साथ। video अच्छा लग रहा है तो video को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।